तो पिछले कुछ छः महीनों में सबसे ज़्यादा मेरे पास कोई कमेंट्स आया था वो है ड्राइवरी लाइसेंस को लेकर के। शहजाद भाई ज़रा ये बता दीजिए कि हमें कौन सा गाड़ी चलाने के लिए कौन सा लाइसेंस का ज़रूरत है। जैसे कि मैं लाइट ड्राइवर हूँ तो मुझे कौन सा लाइसेंस चाहिए, जैसे कि मैं जेसीबी ऑपरेटर हूँ तो मुझे कौन सा लाइसेंस चाहिए, जैसे कि मैं क्रेन ऑपरेटर हूँ तो मुझे कौन सा लाइसेंस चाहिए। तो इस वीडियो में मैं डिटेल्स में आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि आपके नीड के अनुसार कौन सा लाइसेंस आपको चाहिए और कौन सा लाइसेंस कब इशू होता है, ठीक है, यानी कि कौन सा लाइसेंस कैसे बनता है, ये चीज़ आपको डिटेल्स में समझाऊंगा, चाहे ये वीडियो पाँच मिनट का बने या पंद्रह मिनट का बने, ठीक है। तो इस वीडियो को एंड तक देखना और स्किप मत करना दोस्त, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
Subscribe करें Shahjad Deewana चैनल को, साथ ही इस घंटे को दबाएं ताकि आपको मिल पाए हमारी वीडियो बिना किसी रोक टोक के।
अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार और सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद शहजाद और आप देख रहे हो Shahzad diwana व्लॉग्स। तो पिछले छः महीने में सबसे ज़्यादा रिक्वेस्ट आया था तो ड्राइवरी लाइसेंस को लेकर के, और हमारे इंस्टाग्राम पर भी हमारे जो सब्सक्राइबर हैं कंटिन्यू मैसेज कर रहे हैं कि शहजाद भाई ड्राइवरी लाइसेंस के बारे में कब बताइएगा। तो लो आ गए हम और आज डिटेल्स में आपको समझा देते हैं, तो स्किप मत करना दोस्त, नहीं तो थोड़ा सा भी समझ में नहीं आएगा। इस वीडियो में सात ऐसे पॉइंट कवर किया हूं कि जिसको आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है, और ये सातों पॉइंट में टोटल जितना भी गाड़ियां हैं ना वो टोटल इसमें आ जाएगी कि भाई कौन-कौन सा लाइसेंस किस किस गाड़ी के लिए ज़रूरी है। तो सबसे पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि अगर आप लाइसेंस अप्लाई करने जा रहे हो तो आपका ये ध्यान में रखना ज़रूरी है कि भाई आपका नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ और आपका जो एड्रेस हो वो हर डॉक्यूमेंट में सेम रहे। ये नहीं कि आधार में अलग हो और पासपोर्ट में अलग हो। डेट ऑफ बर्थ एकदम मस्ट है कि सेम रहना चाहिए। अगर डेट ऑफ बर्थ आपका इधर उधर होगा तो आपको आगे चल के प्रॉब्लम होगा, यानी कि अगर आप वीज़ा वूज़ा अप्लाई करोगे तो बहुत बड़ा प्रॉब्लम होगा, ठीक है। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है कि आपका हर डॉक्यूमेंट पे same name, same date of birth और सेम एड्रेस होना चाहिए। तो ये तो रहा आपका जो पहला स्टेप था वो, लेकिन अब चलते हैं मेन पॉइंट की ओर। नंबर वन पॉइंट कि भाई कमर्शियल लाइसेंस क्या है। तो कमर्शियल लाइसेंस का मतलब होता है, सिंपल वे में बताऊं तो ट्रांसपोर्ट लाइसेंस, यानी कि टीआर लाइसेंस, यानी कि आप वो लाइसेंस अप्लाई कर रहे हो जिससे आप कोई भी गाड़ी चला सकते हो ट्रांसपोर्ट की, जिससे आपको सैलरी भी मिले, चाहे वो अपना ही गाड़ी क्यों ना हो जिसको आप ट्रांसपोर्ट के तौर पे यूज कर रहे हो। जैसे बस हो गया, उसमें पैसेंजर लेकर के आप कहीं दूसरी जगह जा रहे हो, तीसरी जगह जा रहे हो, ये हो गया ट्रांसपोर्ट। या कोई ऐसा गाड़ी हो गया जिस पे आप सामान रख करके दूसरे तीसरे जगह पहुंचा रहे हो, तो ये हो गया ट्रांसपोर्ट। यानी कि कमर्शियल का मतलब हो गया ट्रांसपोर्ट लाइसेंस, ठीक है। आप समझ गए कि कमर्शियल क्या है। जब हम लाइसेंस बनवाते हैं तो उस पर लगता लिखा रहता है टी आर, यानी ट्रांसपोर्ट, यानी कि वो कमर्शियल है। और एक जगह लिखा रहता है एन टी, यानी नॉन ट्रांसपोर्ट, और टी टी आर का मतलब हो गया कि ट्रांसपोर्ट, यानी टी आर लिखा हुआ है तो ये कमर्शियल है और एन टी लिखा है तो ये नॉन कमर्शियल है। तो आप क्लियर हो गए कि आपको कौन सा लाइसेंस चाहिए। अगर आपको ट्रांसपोर्ट की गाड़ी चलाना है तो आपको कमर्शियल के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। तो आप क्लियर समझ गए कि भाई कमर्शियल लाइसेंस कौन सा है, ठीक है। चलते हैं दूसरे पॉइंट की ओर कि भाई लर्निंग लाइसेंस क्या है और लर्निंग लाइसेंस कितने दिन वैलिड रहता है। तो देखो सिंपल वे में बताता हूँ कि भाई पहला स्टेप है लाइसेंस का, आप अपना ऑल डॉक्यूमेंट लेकर जाएंगे, जो भी आरटीओ का प्रोसीजर है उसको पूरा करेंगे तो आपको एक लर्निंग लाइसेंस मिलेगा जिसकी जिसका वैलिड छः महीने तक होता है, यानी कि उस लाइसेंस पर आप छः महीने तक आप गाड़ी चला सकते हो। लेकिन एक महीना बीत जाने के बाद, यानी कि जब आपका लर्निंग लाइसेंस इशू हुआ है उसके एक महीने बाद ही आपका परमानेंट लाइसेंस इशू होगा। ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। अगर आप किसी वजह से एक महीने बाद नहीं इशू कराए तो कोई दिक्कत नहीं है, दो महीने, तीन महीने, चार महीने, लेकिन छः महीने के बाद इशू नहीं होगा। ये आपको ध्यान में रखना है कि जब परमानेंट लाइसेंस के लिए अगर आप अप्लाई करोगे तो आपको लर्निंग लाइसेंस का एक महीना बाद ही आप अप्लाई कर सकते हो। तो, तो आप लोग समझ गए कि भाई लर्निंग लाइसेंस के कितना दिन बाद हम परमानेंट लाइसेंस अप्लाई कर सकते हैं और साथ ही साथ कमर्शियल लाइसेंस के बारे में समझ गए। अब यहाँ से जो मैं बताऊंगा वो गाड़ी के बारे में बताऊंगा कि आपको कौन से गाड़ी के लिए कौन सा लाइसेंस चाहिए, ठीक है। सबसे पहले यानी आपका जब लर्निंग लाइसेंस पूरा हो जाए तो उसके बाद आप अप्लाई कर सकते हो एलएमवी के लिए, ठीक है। एलएमवी का मतलब होता है Light motor vehicle. जैसे कि इस लाइसेंस से आप कार चला सकते हो और भी जो भी फोर व्हीलर गाड़ियां हैं वो आप इस लाइसेंस से चला सकते हो एलएमवी से। कि आपको इस लाइसेंस से साढ़े सात हज़ार के जी का वाहन चलाने का परमिशन आपको मिलता है आरटीओ के तरफ से। उसमें इंक्लूड जो गाड़ी है उसका वेट रहता है। मान के चलिए अगर कोई गाड़ी है उसके ऊपर अगर हम सामान लाद दे रहे हैं, ठीक है, लाइट व्हीकल यानी फोर फोर व्हीलर की बात कर रहा हूँ, कोई भी सामान लाद दे रहे हैं उसका वजन जो होना चाहिए वो साढ़े सात हज़ार के जी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। वो गाड़ियाँ एल एम वी के अंदर आती है। जैसे कि आप स्कॉर्पियो ले लो, उसमें अगर आदमी भी बैठे हैं फिर भी वो साढ़े सात हज़ार के जी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो तो आप समझ गए कि आपको एल एम वी लाइसेंस पर कौन कौन सी चीज़ का परमिशन मिलता है। लेकिन एल एम वी लाइसेंस में दो टाइप का लाइसेंस होता है। मैंने अभी बताया आपको एल एम वी।
Light motor vehicle और दूसरा है एमजीबी यानी कि मीडियम गुड व्हीकल, और इसको एलएमवी प्रोफेशनल भी कहा जाता है। तो इसमें क्या होता है कि ये भी आपको लाइट ही मोटर चलाने को मिलेगा, यानी जितने भी जो फोर व्हीलर गाड़ियां हैं आपको इसी लाइसेंस में चलेगा, लेकिन इसका जो वजन है वो साढ़े सात हज़ार के बदले बारह हज़ार पाँच सौ के जी तक जाएगा, यानी कि साढ़े बारह हज़ार के अंदर की गाड़ियाँ आप इसमें चला सकते हो, यानी इंक्लूड गाड़ी का भी वजन इसी के अंदर रहेगा, यानी साढ़े बारह हज़ार से ऊपर नहीं। तो आप समझ गए कि भाई एलएमवी में दो टाइप का लाइसेंस होता है, एक एलएमवी होता है, एक एमजीबी होता है। ठीक है, क्लियर आप समझ गए। अब चलते हैं अगले पॉइंट की ओर। अब बात करते हैं HMV heavy motor vehicle. तो इस लाइसेंस से हम कौन-कौन सी गाड़ियां चलाएंगे, सबसे पहले मैं आपको बता दूं तो इससे बस चला सकते हैं, ट्रक चला सकते हैं, जितने भी Heavy motor vehicle है वो हम चला सकते हैं। और इसमें जो वेट का लिमिट है वो साढ़े बारह हज़ार के जी से ऊपर तक का है, यानी कि साढ़े बारह हज़ार के जी से ज़्यादा वजन की जो गाड़ियां हैं वो इस लाइसेंस से आप चला सकते हैं। लेकिन इसमें भी एक शर्त है, यानी कि आप डायरेक्ट HMV licence के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हो, आपके पास एलएमवी लाइसेंस का होना ज़रूरी है, वो भी एक साल पुराना। अगर आपके पास एक साल पुराना है तभी जाकर आपका HMV licence apply होगा और तभी जाकर आपको हैवी लाइसेंस मिलेगा। तो आप समझ गए कि भाई HMV licence से आप कौन-कौन सी गाड़ियां चला सकते हो, जैसे बस हो गया, ट्रक हो गया, ट्रैक्टर हो गया, और भी बहुत सी गाड़ियां हैं, मैं पिक्चर लगा दूंगा, आप लोग देख लेना। और एक साथ ही साथ अपडेट ये है, यानी कि जो HMV licence है उसको अब ट्रांस में तब्दील कर दिए हैं, यानी अभी जितना भी लाइसेंस बन रहा है उस पर ट्रांस लिखा आ रहा है। पहले HMV था, पहले HMV लिखा आता था, अब ट्रांस लिखा आ रहा है। ठीक है, तो ये एक आप क्लियर कर लेना कि HMV का ही पार्ट टू ट्रांस हो गया है। ठीक है, अब चलते हैं जेसीबी और एक्सवेटर वाला लाइसेंस के बारे में। सबसे ज़्यादा यही पूछा गया था कि हमें कौन सा लाइसेंस बनवाएंगे जिससे हम जेसीबी चला लें और क्रेन चला लें और एक्सवेटर चला लें। तो उस लाइसेंस का नाम है LDRXCV, यानी लोडर एक्सवेटर, यानी हाइड्रोलिक की जितनी भी मशीन है आप इस लाइसेंस से चला सकते हो। और इसको बनवाने के लिए इसका भी एक रूल है, यानी आपके पास HMV licence होना ज़रूरी है। अगर आपके पास HMV licence नहीं है फिर ये आपको लाइसेंस नहीं मिलेगा, यानी आपका ये लाइसेंस नहीं बनेगा। तो आपके पास हैवी लाइसेंस होना चाहिए, तभी जा कर के आप इसको अप्लाई कर सकते हो। अब चलते हैं लास्ट पॉइंट की ओर कि भाई ट्रेलर, आपने देखा होगा कि किसी किसी लाइसेंस पर ट्रेलर लिखा रहता है, यानी कि तीस चक्का चालीस चक्का के जो वाहन है, बहुत बड़ी बड़ी जो लोरियाँ होती हैं उसको चलाने के लिए इसका ज़रूरी पड़ता है। और इसको भी बनाने के लिए आपको HMVlicence का होना मस्ट है, यानी बिना HMVlicence का आपको ये भी लाइसेंस नहीं मिलेगा। अगर आपको ट्रेला का लाइसेंस बनवाना होगा तो आपके पास मोस्ट इम्पोर्टेंट है कि HMVlicence हो, तभी जा कर के आप अप्लाई करोगे, तभी आपका लाइसेंस मिलेगा। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा कि भाई LMVlicence से हम कौन सी गाड़ियां चला सकते हैं, HMV से हम कौन से गाड़ियां चला सकते हैं, कमर्शियल कौन सा लाइसेंस है और लर्निंग लाइसेंस कितना दिन वैलिड रहता है, लर्निंग लाइसेंस के कितने दिन बाद आप परमानेंट लाइसेंस अप्लाई कर सकते हो। भाई वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगा। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर करना और मेरे चैनल पर नए हो तो Subscribe ज़रूर करना। और ये वीडियो में मैं कोशिश किया टोटल एक ही बार कवर करने के लिए कि अगर टुकड़ा टुकड़ा मैं बनाता वीडियो तो वीडियो बहुत ज़्यादा बनाना पड़ता है, इसीलिए टोटल जितने भी जो लाइसेंस है एक ही वीडियो में इंक्लूड करके आपको समझा दिया। अगर फिर भी आपको समझ में नहीं आया तो कमेंट सेक्शन में पूछना, मैं कोशिश करूंगा कि डिटेल्स में आपको वीडियो बनाकर फिर से समझा दूं। तो जब यहाँ तक देखिए लिए हो तो आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर करके जाना दोस्त, और चैनल पर नए हो तो ये जो रेड कलर का बटन है उसको भी दबा करके Subscribe करना, ताकि जो भी वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन के जरिए मिल जाए। जैसे कि मैं हर बार बोलता हूं कि सुनो सबकी, करो अपने दिल की। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ। Take care.